हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके प्यारे YouTube channel Exam Tak Warriors पर। बात करते हैं आज UPPCL TG2 expected cut off के बारे में। General EWS OB SC ST का कितना जाएगा, 140 से कम या ज़्यादा, उसके साथ साथ नॉर्मलाइजेशन में कितने मार्क्स बढ़ेंगे, रिजल्ट कब तक आ सकता है, इन सब मुद्दों पर हम डिटेल में दोस्तों आज चर्चा करने वाले हैं। आप सभी को मैंने कल एक जो है दिया था और बोला था, एक्स बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पर बोल रहे थे सर एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना जा सकता है, वो आप बता दीजिए। आज एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करेंगे दोस्तों विथ डिटेल। और एक बात और बता देना चाहता हूँ, बहुत सारे लोग डीवी टाइम में क्या लेकर जाए इस पर कन्फ्यूजन क्रिएट हो चुका है। तो डीवी टाइम में क्या लेकर जाना इस पर भी दोस्तों चर्चा करेंगे, रिजल्ट कब तक आ सकता है इस पर भी चर्चा करेंगे, और नॉर्मलाइजेशन में कितने मार्क बढ़ते हैं और आपके कितने मार्क बढ़ेंगे इस पर भी विथ डिटेल चर्चा करेंगे। तो आपके अनुसार इस बार की कट ऑफ कितनी जा सकती है कमेंट जरूर करें। तो ये मैंने दिया था आप सभी को, उस समय तीन ही वोट थे। तो अब यहाँ पर आज का हम रिप्लाई देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए, अगर ध्यान से पंचानवे वोटिंग अभी तक हो चुकी है। Uppcl Tg2 expected cut off, आपके अनुसार इस बार की कट ऑफ कितनी जा सकती है? तो यहाँ पर ओवरऑल हम कमेंट को देखते हैं। यदि मतलब पोल में यदि हम जाते हैं तो 125 से 130 27 परसेंट, एक सौ तीस से एक सौ पैंतीस इक्कीस परसेंट, एक सौ पैंतीस से एक सौ चालीस तेरह परसेंट और एक सौ चालीस प्लस इकतीस परसेंट और एक सौ पच्चीस से नीचे आठ परसेंट। यदि हम इस पोल के आधार पर कट ऑफ बना दें तो हमें ये दिखाई दे रहा है यहाँ पर इस पंचानवे और नाइन्टी फाइव वोटिंग से कि यहाँ पर वन फोर्टी प्लस वाले थर्टी वन परसेंट है, मतलब बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर एक बात और बता देना चाहता हूँ दोस्तों, बहुत सारे लोग जो है ना, मैं पर्सनली जानता हूँ बहुत सारे लोगों को, वो गलत पोलिंग मतलब अपना आएगा कुछ और और पोलिंग में गलत तरीके से हिस्सा लेते हैं। यदि वो वन ट्वेंटी किए रहेंगे ना तो वन फोर्टी प्लस में भी मतलब सब लोग ऐसा, सभी कैंडिडेट ऐसा नहीं करते हैं, बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पर अपोजिट साइड का यहाँ पर करते हैं। लेकिन यदि हम बात करें एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना जा सकता है, तो दोस्तों इसी बेस पर और प्रीवियस ईयर कट ऑफ के बेस पर और बहुत सारे जो लोगों का कमेंट आ रहा था उसके बेस पर कट ऑफ कितना जा सकता है हम डिटेल में दोस्तों चर्चा करेंगे। तो बात करते हैं यूपीपीसीएल यहाँ पर प्रीवियस ईयर कट ऑफ के। अब यहाँ देखिए डी डीबी टाइम क्या लेकर जाना इस पर भी चर्चा करेंगे। प्रीवियस ईयर कट ऑफ को सबसे पहले हम दोस्तों यहाँ पर एनालिसिस करते हैं। जो 2018 का यहाँ पर कट ऑफ गया हुआ था, यहाँ बात करेंगे जनरल की जो कट ऑफ गई थी वो थी 128, ओबीसी की कट ऑफ गई थी 105, ओबीसी की कट ऑफ कितनी गई थी दोस्तों? 105। उस समय ईडब्ल्यूएस की सीट नहीं थी, आप अभी जान लीजिए। एससी की सीट गई थी दोस्तों, एससी का कट ऑफ गया हुआ था 67 और एसटी का कट ऑफ गया हुआ था 72। यह प्रीवियस ईयर कट ऑफ है। कैसा कट ऑफ है दोस्तों? प्रीवियस ईयर 2018 का कट ऑफ है। और यहाँ पर दोस्तों यदि हम बात करें नॉर्मलाइजेशन के बारे में कि नॉर्मलाइजेशन में क्या सिचुएशन यहाँ पर है। देखिए दोस्तों, नॉर्मलाइजेशन एक फार्मूला होता है, वो फार्मूला लगभग हर एक तैयारी करने वाले कैंडिडेट को पता होगा, ठीक है ना। उस फार्मूले के तहत नॉर्मलाइजेशन होता है। और नॉर्मलाइजेशन में दोस्तों बहुत सारे फैक्ट जो है काम करते हैं। बहुत सारे फैक्ट जैसे कि यहाँ पर बात करेंगे कितना आपने अटेम्प्ट किया है, सबसे पहली बात तो यह है कितना आपने अटेम्प्ट किया है और आपके शिफ्ट में एग्ज़ाम देने वाले बच्चे कितना अटेम्प्ट किए हैं, पहला तो इस पर बेस करता है। दूसरा बेस करता है कि आपने कितनी निगेटिव मार्किंग की है, आपने कितनी निगेटिव मार्किंग की है और अदर वाले ने कितनी निगेटिव मार्किंग की है। इस पर भी दोस्तों यहाँ पर एक बात और जान लीजिए, ये निगेटिव मार्किंग वाला ना, ये बहुत चर्चा का विषय है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि निगेटिव मार्किंग में नॉर्मलाइजेशन का इफेक्ट पड़ता है और बहुत सारे लोग कहते हैं निगेटिव मार्किंग में नॉर्मलाइजेशन का इफेक्ट नहीं पड़ता है दोस्तों। लेकिन जहाँ तक मेरा मानना है ना, निगेटिव मार्किंग का नॉर्मलाइजेशन पर इफेक्ट पड़ता है, उनके कम मार्क पड़ते हैं। ये मेरा खुद का पर्सनली एक्सपीरियंस है, ठीक है ना। तो इस बार की यदि हम बात करें नॉर्मलाइजेशन में आपके एग्जाम में चार से सात नंबर बढ़ सकते हैं। कितने? फोर से सेवन मार्क बढ़ने की इस बार चांसेज हैं। तो जो मैं कट ऑफ बताऊंगा वो रा रा स्कोर रहेगा, आपके नॉर्मलाइजेशन में बढ़कर कुछ और हो जाए वो अलग मैटर करता है, लेकिन एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो बताऊंगा वो होने वाला है रा स्कोर। तो बात करेंगे इस बार की कट ऑफ कितनी जा सकती है दोस्तों, तो ध्यान से समझिएगा। बात करेंगे एसटी का, तो यहाँ पर एसटी की बात करेंगे। यहाँ पर देखिएगा पिछली बार का जो कट ऑफ मैंने बताया था वो नॉर्मलाइजेशन हो कर के बताया था, लेकिन इस बार का कट ऑफ रा स्कोर बता रहा हूँ और नॉर्मलाइजेशन आपका हो सकता है मे बी चार नंबर, पाँच नंबर, सात नंबर, दस कुछ भी बढ़े, वो अलग वेरी करता है। एसटी की बात करेंगे तो 98 से लेकर 103 के बीच, ये रा स्कोर की बात कर रहा हूँ दोस्तों, नॉर्मलाइजेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है ना। 98 टू 103। बात करेंगे एससी का 102 टू 107 कितना? एससी की बात करेंगे तो 102 से लेकर 107 के बीच में जा सकता है। बात करेंगे दोस्तों ईडब्ल्यूएस से, ईडब्ल्यूएस का कितना जा सकता है दोस्तों? 116 से लेकर 122 तक। ईडब्ल्यूएस का कितना हो सकता है? 116 टू 122 हो सकता है। बात करेंगे यहाँ पे ओबीसी का, ओबीसी का देखिए थोड़ा सा हाई जाने वाला है, 122 से लेकर 130 के आसपास यहाँ पर रहने वाला दोस्तों।
ओबीसी का cut off, previous year cut off को देखते हुए दोस्तों, और बात करेंगे जनरल की तो 130 टू 135 ये राय स्कोर है। और नॉर्मलाइजेशन में बढ़कर आपके मार्क कुछ और वो अलग मैटर करता है, लेकिन आपको यदि आपका राय स्कोर इतना रहा ना तो सिलेक्शन की बहुत ही ज़्यादा चांसेज हैं। कट ऑफ आ जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा, तो फिर आप वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा, हाँ सर जो आप कट ऑफ बताए थे ये एकदम राइट था। फिर भी आप गलत कमेंट ना करें दोस्तों, क्योंकि देखिए काफ़ी हार्ड वर्क करके सारी चीज़ें तैयार की जाती हैं, तो इसको वगैरह वगैरह ना ले, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं मेहनत लगता है तो कट ऑफ तैयार कराने में, और उसके लिए हम हमारा चैनल आप सभी का हमेशा से आभारी रहा और रहेगा भी कि आपने योगदान दिया छोटे से चैनल को। अब यदि हम बात करें दोस्तों, बहुत सारे जो लोगों का कमेंट आ रहा था, सर यहाँ डीवी टाइम क्या लेकर जाएं, ये बहुत ही बड़ा डाउट है, क्योंकि डाउट यहाँ बन चुका है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा सर पुराना फ़ोटो जो हमने लगाया तो वो फ़ोटो नहीं है, ये सबसे पहला डाउट है। वो फ़ोटो कहाँ से बनेगा सब बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए, आपको लेकर जाना है, और इस बार की जो वैकेंसी आप सभी को पता है 608 वैकेंसी है। कितनी वैकेंसी है? 608 वैकेंसी है, तो ज़्यादा वो नहीं लेकर चलना है, ठीक है ना। अब बात करेंगे दोस्तों आपको लेकर क्या चलना है। अब देखिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है ना, क्या लेकर जाना है, एप्लीकेशन फॉर्म लेकर जाना है, एडमिट कार्ड लेकर जाना है। क्या लेकर जाना है? एडमिट कार्ड लेकर, एप्लीकेशन फॉर्म हो गया, एडमिट कार्ड हो गया, और उसके बाद आपका जो टेंथ का सर्टिफिकेट है ना, टेंथ का सर्टिफिकेट वो भी लेकर जाना है। अभी एक स्टूडेंट ने कमेंट किया था, सर हमने टेंथ में एलिमेंट्री मैथ लिया था तो कोई दिक्कत तो नहीं होगी, ये मतलब कमेंट था। तो दोस्तों यहाँ पर कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है, मैं अभी बता दे रहा हूँ, ठीक है ना। और उसके बाद आईटीआई का जो भी आपके पास सर्टिफिकेट होगा वो तो लेकर जाना है। और उसके बाद आपको कास्ट सर्टिफिकेट, कौन सा सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट आप सभी को लेकर जाना है। अब देखिएगा ध्यान से, कास्ट सर्टिफिकेट की बात करेंगे, आपको डोमिकिल, डोमिसिल और उसके बाद कैरेक्टर सर्टिफिकेट, यानी कि जिसे हम बोलते हैं चरित्र प्रमाण पत्र, कैरेक्टर सर्टिफिकेट मतलब चरित्र प्रमाण पत्र, और पासपोर्ट साइज का फोटो, पासपोर्ट साइज का फोटो। लेकिन यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जो यहाँ पर रहना चाहिए ना, जो डोमिकिल रहना चाहिए वो इकतीस तीन दो हज़ार सत्रह के बाद का होना चाहिए, उससे पहले का नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। और जो आपका जाति प्रमाण पत्र रहने वाला है वो इकतीस तीन दो हज़ार बीस के बाद का चलेगा। तो इधर बनवा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, इकतीस तीन दो हज़ार बीस का। और उसके बाद बात करेंगे दोस्तों, अब यहाँ पर देखिए जिनके नाम में कोई भी प्रॉब्लम हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो, मतलब वो पहली बात तो एफिडेविट अपना बनवा लें, ठीक है ना। एफिडेविट अभी जाकर बनवा लें, तहसील से बनता है यदि नाम में कुछ और है और एप्लीकेशन फॉर्म में कुछ और है। तो यदि इनका नाम में कोई प्रॉब्लम या एप्लीकेशन में प्रॉब्लम, कोई इस तरह का प्रॉब्लम होगा तो कमेंट करेंगे, मैं पर्सनल उनसे बात करके इस डाउट को क्लियर कर दूंगा, ठीक है ना। ये बात हो गया, एलिमेंट्री वाला मैथ वाला भी प्रॉब्लम हो गया। अब बात करते हैं सर वो पुराना फ़ोटो, वो जो जो लोग बोल रहे थे सर हम पुराना फ़ोटो जो है हमारे पास जो, उसको हम कैसे निकालें। देखिए आप यहाँ पर जहाँ पर फ़ोटो वगैरह बनते, फ़ोटो शॉप होते हैं ना, फ़ोटो वगैरह बनते हैं, स्टूडियो, आप स्टूडियो पर जाइए, वहाँ से बोलिए और अपना एप्लीकेशन फॉर्म लेकर जाइए, ठीक है ना। किसी तरह का फ़ोटो निकालना है, ठीक है ना, तो मैं भी वो निकाल दें। और यदि बाई चांस वो फ़ोटो नहीं भी निकलता है ना, तो आपको यदि वो शर्ट अवेलेबल हो, टी शर्ट अवेलेबल हो, कुछ भी जो आप पहन कर उस फ़ोटो को मतलब किए होंगे, तो आप वो पहन कर जाओ, उसी तरह का फ़ोटो निकलवा लें, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली, ज़्यादा प्रॉब्लम यहाँ पर क्रिएट नहीं होने वाली है, ठीक है ना। बाकी देखते हैं क्या होने वाला है। अब रिजल्ट की बात है, रिजल्ट कब तक आएगा, तो देखिए रिजल्ट का जो डेट है ना, ये जून लास्ट तक यहाँ पर चांस है कि जून लास्ट तक यहाँ पर इसका रिजल्ट आ सकता है, जहाँ तक मेरा अनुमान है। बाकी आपका क्या कहना है, बाकी इन्फॉर्मेशन कैसी लगी लाइक करके बताएं। यदि आपको डिसलाइक करना है तो डिसलाइक करें और ये बताएं कि हमने वीडियो को डिसलाइक क्यों किया है, ताकि अगली नेक्स्ट वीडियो में उसमें सुधार कर सकूं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। जो साथी हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं वो एक बार जय हिंद जय भारत का कमेंट जरूर करिए। चलिए दोस्तों, सभी साथियों को राधे राधे।